नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel basic knowledge पे। दोस्तों, आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है कि इलेक्ट्रिक ट्रेन और डीजल ट्रेन कितने का एवरेज देती है। तो सबसे पहले हम लोग देखें कि डीजल ट्रेन कितने का एवरेज देती है। तो दोस्तों, जब भी कोई लोको पायलट जो है डीजल ट्रेन लेके निकलता है अपने एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए, तो सबसे पहले उसमें तेल फुल किया जाता है। तेल फुल इसलिए किया जाता है कि मान लो कहीं ट्रेन बीच में रुक गई है आधे घंटा एक घंटा, और कहीं स्टॉपेज नहीं है, बीच में साइड में लगा के अगर रोक दिया गया है, तो मतलब तेल पर्याप्त रहना चाहिए ताकि तेल कम ना हो। बाद में जब ट्रेन वापस आती है तो यह चेक किया जाता है कि कितना तेल बचा है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि डीजल ट्रेन कितने का एवरेज देती है। तो डीजल ट्रेन देखिए, हम लोग देख रहे हैं तो डीजल ट्रेन जो है 180 किलोमीटर, अभी हमने पता किया तो 180 किलोमीटर जाने में जो है पूरी लोडेड गाड़ी 180 किलोमीटर जाने में कितना लीटर तेल खाई थी? 900 लीटर। 900 लीटर, 180 किलोमीटर जाने में 900 लीटर खाई थी। तो हम देख लेंगे अब एक किलोमीटर में कितना खाई थी। तो 900 भागे 180, ये 9 है, तो इसको काट देंगे तो अट्ठारह पच्चीस नब्बे, पाँच लीटर आया। मतलब एक किलोमीटर में पाँच लीटर तेल खाती है। ये लोडेड गाड़ी थी, एक किलोमीटर में पाँच लीटर तेल खाई। तो डीजल, या अगर कोई पूछे कि डीजल ट्रेन कितने का एवरेज देती है, तो आप बताएंगे कि एक किलोमीटर जाने में वो पाँच लीटर तेल खाती है। अब हम देखेंगे कि इलेक्ट्रिक ट्रेन कितने का एवरेज देखती है। तो हमने देख, देखा था कि 180 किलोमीटर ये तो डीजल ट्रेन गई थी, इतना ही दूरी पे एक इलेक्ट्रिक ट्रेन जब गई थी 180 किलोमीटर, तो वो खाई थी 6000 यूनिट। कितना? 6000 यूनिट। 180 किलोमीटर जाने में 6000 यूनिट ट्रेन जो है बिजली खाई थी। तो अब हम देखेंगे कि एक किलोमीटर में कितना खाई थी, तो 6000 में हम 180 से भाग देंगे। इसमें देखिए छः से भाग देंगे, तीन छः अट्ठारह, और छः से कट जाएगा, ये सौ आएगा, ये आएगा सौ बटा तीन, और ये हो जाएगा, इसको भाग देंगे तो तैंतीस दशमलव तीन तीन यूनिट आया। तो इसको हम लगभग मान दे रहे हैं चौंतीस यूनिट। एक किलोमीटर जाने में इलेक्ट्रिक ट्रेन कितना खाती है? चौंतीस यूनिट। एक किलोमीटर अगर इलेक्ट्रिक ट्रेन जा रही है तो ये चौंतीस यूनिट बिजली खाती है। अब हम देखेंगे कि दोनों में कौन ज़्यादा है, तो देखिए चौंतीस यूनिट है। अगर ये पाँच लीटर खा रही है तो नौ नब्बे रुपया लीटर इस समय डीजल है, तो नौ पच्चीस पैंतालीस, ये चार सौ पचास रुपये का खा रही है डीजल।
और इसको हम चौंतीस यूनिट देखेंगे तो चौंतीस यूनिट आठ, चौंतीस, एक यूनिट में हम आठ से गुणा कर रहे हैं, आठ रुपये यूनिट हम मान ले रहे हैं, आठ नौ रहता है, कहीं सात रहता है, तो आठ चौकी बत्तीस के दो हासिल तीन, आठ तिरिक चौबीस, दो छब्बीस, एक सत्ताईस, दो सौ बहत्तर रुपया। तो देखिए डीजल का खर्च कितना आ रहा है चार सौ पचास, जबकि इलेक्ट्रिक का कितना आ रहा है दो सौ बहत्तर रुपया। तो इसी नाते हम लोग इलेक्ट्रिक ट्रेन का यूज ज़्यादा कर रहे हैं और कुछ दिन में डीजल ट्रेन बंद हो जाएगी, इलेक्ट्रिक ट्रेन ही चलेगी। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करिएगा।